दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आप सभी का MGV study point YouTube channel में। तो दोस्तों आज हम बात करेंगे बौद्ध धर्म से संबंधित इम्पोर्टेंट टोटल 50 महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। तो आज हम बात करने वाले हैं इन टोटल 50 क्वेश्चन की। ये सभी बौद्ध धर्म से रिलेटेड क्वेश्चन है और मोस्टली बौद्ध धर्म से जो क्वेश्चन परीक्षा में पूछे जाते हैं, तो आज हम इनकी बात करेंगे। तो MGV study point YouTube channel को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करते रहें। और बात कर लेते हैं हम इसी के साथ में, जो कि ये सभी परीक्षाओं के तैयारी के लिए ज़रूर आप इस चैनल को देखें और चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब भी करें। तो चलिए बात कर लेते हैं, ये सभी एग्जाम के लिए इम्पोर्टेंट रहने वाले क्वेश्चन है और बार बार एग्जाम में से इस प्रकार के क्वेश्चन पूछे जाते हैं बौद्ध धर्म से संबंधित। तो चलिए बात कर लेते हैं हम आज के हमारे इन टोटल फिफ्टी क्वेश्चन को। तो चलते हैं हम बात कर लेते हैं आज का हमारा जो क्वेश्चन फर्स्ट है। क्वेश्चन फर्स्ट में बौद्ध धर्म के संस्थापक कौन थे? तो यहाँ पे हम बात कर रहे हैं बौद्ध धर्म के संस्थापक की, और ये थे गौतम बुद्ध। बौद्ध धर्म के संस्थापक गौतम बुद्ध थे। और चलते हैं बात कर लेते हैं अगले क्वेश्चन की। तो आगे हमारे पास क्वेश्चन नंबर है सेकंड। क्वेश्चन सेकंड में गौतम बुद्ध का जन्म कब हुआ था? तो बात कर रहे हैं गौतम बुद्ध के जन्म की, जो बौद्ध धर्म के संस्थापक थे। इनका जन्म पाँच ईसा पूर्व हुआ था। गौतम बुद्ध का जन्म हुआ था पाँच ईसा पूर्व। और चलते हैं बात कर लेते हैं अगले क्वेश्चन की। तो आगे हमारे पास क्वेश्चन नंबर है थ्री। क्वेश्चन थ्री में गौतम बुद्ध का जन्म स्थान का नाम क्या है? तो यहाँ पे हम बात कर रहे हैं गौतम बुद्ध के जन्म के स्थान की। गौतम बुद्ध का जन्म है वो कपिल वस्तु के लुम्बिनी नामक स्थान पर हुआ था। तो बात कर रहे हैं गौतम बुद्ध के जन्म स्थान की, और इनका जन्म कपिल वस्तु के लुम्बिनी नामक स्थान पे हुआ था। और चलिए बात कर लेते हैं आगे हमारे पास क्वेश्चन नंबर है फोर। क्वेश्चन फोर में किसे लाइट ऑफ एशिया के नाम से जाना जाता है? तो लाइट ऑफ एशिया के नाम से महात्मा बुद्ध को जाना जाता है। महात्मा बुद्ध को लाइट ऑफ एशिया के नाम से जाना जाता है। और चलते हैं बात कर लेते हैं अगले क्वेश्चन की। तो आगे हमारे पास क्वेश्चन नंबर है फाइव। क्वेश्चन फाइव में गौतम बुद्ध के बचपन का नाम क्या था? तो बात कर रहे हैं गौतम बुद्ध के बचपन का नाम सिद्धार्थ था। गौतम बुद्ध के बचपन का नाम सिद्धार्थ था। और आगे हमारे पास क्वेश्चन नंबर है सिक्स। क्वेश्चन सिक्स में गौतम बुद्ध के पिता का नाम क्या था? तो गौतम बुद्ध के पिता का नाम सुदोधन था। गौतम बुद्ध के पिता का नाम सुदोधन था। और आगे हम बात कर लेते हैं गौतम बुद्ध के माँ का नाम। तो गौतम बुद्ध की माँ का नाम माया देवी था। गौतम बुद्ध की माँ का नाम था माया देवी। और अब हम चलते हैं आगे, हमारे पास क्वेश्चन नंबर है एट। क्वेश्चन एट में महात्मा बुद्ध के सौतेली माँ का नाम क्या था? तो महात्मा बुद्ध की सौतेली माँ का नाम प्रजापति गौतमी था। प्रजापति गौतमी और महात्मा बुद्ध की ये सौतेली माँ थी। और आगे हमारे पास क्वेश्चन नंबर है नाइन। क्वेश्चन नाइन में महात्मा बुद्ध की पत्नी का नाम क्या था? तो महात्मा बुद्ध की पत्नी का नाम यशोधरा था। महात्मा बुद्ध की पत्नी यशोधरा थी। और आगे क्वेश्चन नंबर है टेन। क्वेश्चन टेन में गौतम बुद्ध के पुत्र का नाम क्या था? तो हम बात कर रहे हैं गौतम बुद्ध के पुत्र की और उनका नाम था राहुल। और चलते हैं, बात कर लेते हैं आगे हमारे पास क्वेश्चन नंबर है तो आगे question number eleven. Question eleven में गौतम बुद्ध के सारथी का नाम क्या था? तो यहाँ पे हम बात कर रहे हैं गौतम बुद्ध के सारथी का नाम चना था। गौतम बुद्ध के सारथी का नाम चना था। और चलते हैं, बात कर लेते हैं आगे। आगे हमारे पास क्वेश्चन नंबर है ट्वेल्व। क्वेश्चन ट्वेल्व में गौतम बुद्ध कितने वर्ष की अवस्था में गृह त्याग करके सत्य की खोज में निकल पड़े थे? तो यहाँ पे हम बात कर रहे हैं गौतम बुद्ध की और वो किस अवस्था में या कितनी वर्ष की आयु में अपना घर छोड़ करके सत्य की खोज के लिए निकल पड़े थे? तो ये है उनतीस वर्ष की अवस्था में। और चलते हैं आगे। तो आगे हमारे पास क्वेश्चन नंबर है थर्टीन। क्वेश्चन थर्टीन में सिद्धार्थ के गृह त्याग की घटना को बौद्ध धर्म में क्या कहा जाता है? तो यहाँ पे हम बात कर रहे हैं सिद्धार्थ जो महात्मा बुद्ध का बचपन का नाम है और इन्होंने गृह त्याग कर दिया था। इस घटना को बौद्ध धर्म में महाभिनिष्क्रमण कहा जाता है। और चलते हैं अगले क्वेश्चन की बात कर लेते हैं। आगे हमारे पास क्वेश्चन नंबर है फोर्टीन। क्वेश्चन फोर्टीन में बुद्ध ने अपना प्रथम गुरु किसे बनाया था? तो हम बात कर रहे हैं बुद्ध के प्रथम गुरु की और बुद्ध का जो प्रथम गुरु था वो आलार कलाम था। आलार कलाम था। और अब हम चलते हैं, बात कर लेते हैं अगले क्वेश्चन की। आगे हमारे पास क्वेश्चन नंबर है फिफ्टीन। क्वेश्चन फिफ्टीन में बुद्ध ने अपने प्रथम गुरु से कौन सी शिक्षा प्राप्त की थी? तो बुद्ध ने अपने प्रथम गुरु से जो शिक्षा प्राप्त की थी वो थी सांख्य दर्शन।
बुद्ध ने अपने जो प्रथम गुरु से शिक्षा प्राप्त की थी वो सांख्य दर्शन थी। और चलते हैं, बात कर लेते हैं अगले क्वेश्चन की। तो आगे हमारे पास क्वेश्चन नंबर है सिक्सटीन। क्वेश्चन सिक्सटीन में गौतम बुद्ध के दूसरे गुरु का नाम क्या था? तो हम बात कर रहे हैं गौतम के दूसरे गुरु, जो गौतम बुद्ध के दूसरे गुरु थे वो थे रुद्रक। दूसरे गुरु रुद्रक थे। और चलते हैं, बात कर लेते हैं अगले क्वेश्चन की। तो आगे हमारे पास क्वेश्चन नंबर है सेवनटीन। क्वेश्चन सेवनटीन में उरुवेला में कितने ब्राह्मण बुद्ध के शिष्य बने? तो हम बात कर रहे हैं कि उरुवेला में कितने जो ब्राह्मण थे वो महात्मा बुद्ध के शिष्य बन गए थे, तो वो पाँच थे महात्मा बुद्ध के शिष्य बने थे। और चलते हैं, बात कर लेते हैं अगले क्वेश्चन की। आगे हमारे पास क्वेश्चन नंबर है एटीन। क्वेश्चन एटीन में बुद्ध के पाँचों शीशे के नाम क्या थे? तो यहाँ पे वो पाँच जो ब्राह्मण बुद्ध के शीशे बने थे उनके नाम पूछे जा रहे हैं आपसे। और चलते हैं, अब हम बात कर लेते हैं उनके पाँचों के नाम की। तो सबसे पहले तो कौंडिन्य, वप्पा, भादिया, असागी और महानामा, ये पाँच बुद्ध के शीशे थे। और चलते हैं, अब बात बात कर लेते हैं अगले क्वेश्चन की। तो आगे हमारे पास क्वेश्चन नंबर है नाइनटीन। क्वेश्चन नाइनटीन में पैंतीस वर्ष की आयु में बिना अन्न जल ग्रहण किए आधुनिक बोध गया में निरंजना यानी फल्गु नदी के तट पर पीपल वृक्ष के नीचे कितने वर्ष की कठिन तपस्या के बाद बुद्ध को ज्ञान की प्राप्ति हो गई थी? तो यहाँ पे हम बात कर रहे हैं बुद्ध को कितने वर्ष की तपस्या करने के बाद, या हम कह सकते हैं तपस्या शुरू करने के कितने समय बाद उसे ज्ञान प्राप्त हो गया था। तो यहाँ पे हमारा आंसर है छः वर्ष। छः वर्ष की कठिन तपस्या के बाद उसे बोध गया और वहाँ पर पीपल के वृक्ष के नीचे, जिसको बोधि वृक्ष कहा जाता है, उसे बोधि वृक्ष कहा जाता है, और छः वर्ष की कठिन तपस्या के बाद उन्हें ज्ञान प्राप्त हो गया था। और, और चलते हैं, बात कर लेते हैं आगे हमारे पास क्वेश्चन नंबर है ट्वेंटी। क्वेश्चन ट्वेंटी में ज्ञान प्राप्ति के बाद सिद्धार्थ को क्या कहा गया था? तो यहाँ पे हम बात कर रहे हैं कि ज्ञान प्राप्त की के बाद में गौतम बुद्ध या सिद्धार्थ को क्या कहा जाने लगा? तो गौतम बुद्ध और, और तथागत कहा जाने लगा कि ज्ञान प्राप्ति के बाद में सिद्धार्थ को गौतम बुद्ध और तथागत कहा जाने लगा। और अब हम चलते हैं, बात कर लेते हैं। तो आगे हमारे पास क्वेश्चन नंबर है ट्वेंटी वन।
क्वेश्चन ट्वेंटी वन में सिद्धार्थ का गोत्र क्या था? तो यहाँ पे हम बात कर रहे हैं सिद्धार्थ का जो गोत्र था ये गौतम था। सिद्धार्थ का जो गोत्र था वो गौतम था। और चलते हैं बात कर लेते हैं आगे, हमारे पास क्वेश्चन नंबर है ट्वेंटी टू। क्वेश्चन ट्वेंटी टू में गौतम बुद्ध को किस रात्रि के दिन ज्ञान की प्राप्ति हुई थी? तो यहाँ पे हम बात कर रहे हैं कि गौतम बुद्ध को किस रात्रि में उसे ज्ञान प्राप्त हुआ था? तो ये वैशाख की पूर्णिमा थी। वैशाख मास की पूर्णिमा को गौतम बुद्ध को बोधि वृक्ष यानी पीपल के पेड़ के नीचे ज्ञान प्राप्त हुआ था। और चलते हैं बात कर लेते हैं अगले क्वेश्चन की। तो आगे हमारे पास क्वेश्चन नंबर है ट्वेंटी थ्री। क्वेश्चन ट्वेंटी थ्री में गौतम बुद्ध ने अपना पहला उपदेश कहाँ दिया था? तो बात कर रहे हैं गौतम बुद्ध ने जब कठिन तपस्या के बाद में ज्ञान प्राप्त हो गया था तो अपना पहला जो उपदेश है वो वाराणसी के निकट सारनाथ में दिया था। तो हमारा आंसर है सारनाथ कि वाराणसी के पास में सारनाथ में उन्होंने अपना पहला उपदेश दिया था। और चलते हैं बात कर लेते हैं। इससे पहले कि आप वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए और अभी तक लाइक नहीं किया है तो लाइक करें। चलते हैं बात कर लेते हैं क्वेश्चन ट्वेंटी फोर। क्वेश्चन ट्वेंटी फोर में उपदेश देने की इस घटना को क्या कहा जाता है? तो हम बात कर रहे हैं कि गौतम बुद्ध द्वारा जो उपदेश दिया जाता था उस घटना को क्या कहा जाता था, या हम कह सकते हैं कि इसको क्या कहा जाता है। तो यहाँ पे हमारा आंसर है धर्म चक्र प्रवर्तन। उपदेश देने की जो घटना है उसको धर्म चक्र प्रवर्तन कहा जाता है। और चलते हैं बात कर लेते हैं इसी के साथ में अगले क्वेश्चन की। तो आगे हमारे पास क्वेश्चन नंबर है ट्वेंटी फाइव। क्वेश्चन ट्वेंटी फाइव में महात्मा बुद्ध ने अपने उपदेश को किस भाषा में दिया? तो अब हम बात कर रहे हैं कि महात्मा बुद्ध द्वारा जो उपदेश दिया गया था वो कौन सी भाषा में दिया गया था? तो यहाँ पे हमारा आंसर है पाली भाषा में। पाली भाषा में जो महात्मा बुद्ध द्वारा अपने उपदेश दिया गया था। तो दोस्तों इसी के साथ में वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। और अब हम आगे बात करेंगे तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स से लेकर के फिफ्टी तक। तो ये क्वेश्चन जो वीडियो पच्चीस क्वेश्चन का था और अगला वीडियो है वो भी छब्बीस से लेकर के पचास तक का वीडियो होगा, तो ज़रूर आप उसे भी देखें जो बौद्ध धर्म से संबंधित सभी क्वेश्चन है। तो वीडियो देखने के लिए धन्यवाद, लाइक शेयर करते रहें और।